नमस्कार, आप सबका स्वागत है। मैं डॉक्टर मुन्नी कुमारी, मरवाड़ी महाविद्यालय, Ranchi, हिंदी विभाग। आज मेरे व्याख्यान का विषय है व्याकरण से फीचर किसे कहते हैं। बच्चों, पिछले क्लास में मैं जनसंचार के बारे में बताई थी, जनसंचार किसे कहते हैं। तो आज हम लोग फीचर के बारे में पढ़ेंगे। फीचर शब्द का अर्थ है नाक नक्श या चेहरा। जब कोई लेखक किसी सूचना या समाचार को इस सजीव और रोचक ढंग से प्रस्तुत करता है कि उसका चेहरा पूरी तरह उभर आए, उसे फीचर कहते हैं। इसमें कथा शैली, पात्र योजना, मार्मिकता तथा शैली की रोचकता की विशेष भूमिका होती है। फीचर लेखन की शैली अलग प्रकार की, अलग अंदाज लिए हुए होती है। उसका आरंभ कलात्मक, उत्सुकतापूर्ण और आकर्षण होना चाहिए। अंत में भविष्य की संभावनाओं पर प्रकाश डालना चाहिए। फीचर में लेखक के निजी मत भी महत्वपूर्ण होते हैं। फीचर प्रायः समाचार पत्रों में जो लेख छपते हैं, हमें यह ज्ञात करवाता है कि क्या हुआ और कैसे हुआ, क्यों हुआ। ये तीनों जिज्ञासाएं समाचार के लिए आवश्यक है। परंतु जब ये तीनों के साथ साथ घटना का बहुत पहले और भविष्य भी जुड़ जाता है तो लेख पूर्णता प्राप्त हो जाता है। ऐसे लेखों को फीचर कहते हैं। इनमें किसी व्यक्ति, विषय, घटना या समाचार का खुला वर्णन होता है।
सरसता और मनोरंजन इनकी खास पहचान है। डॉक्टर पुरुषोत्तम दास टंडन के अनुसार फीचर एक प्रकार का गद्य गीत है जो नीरस, लंबा और गंभीर नहीं हो सकता है, क्योंकि मनोरंजन और जानदार होना उसकी विशेषता है। ब्लेयर महोदय के अनुसार फीचर का उद्देश्य सामान्य पाठक का मनोरंजन करना अथवा उसकी जानकारी बढ़ाना। फीचर के गुण। फीचर एक प्रकार का स्वतंत्र लेख होता है। सेकंड पॉइंट, फीचर लेखक पुस्तकीय ज्ञान पर नहीं, आंखों देखी और कानों से सुनी पर भरोसा करते हैं। थर्ड, फीचर तथ्यों, आंकड़ों की बजाय आगे क्या होता है इसकी चिंतन और कल्पना पर आधारित होता है। फीचर की शैली नित नूतन, मनोरंजन और लुभावनी होती है। इसमें चित्रों के लिए जगह होती है। फाइव, फीचर में प्रभाव डालने और आनंदित करने की इच्छा होती है। तो बच्चों, आप समझ गए होंगे। धन्यवाद।